नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 5000 स्कूल और बनेंगे उत्कृष्ट, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि प्रदेश में पहले चरण में 80 उत्कृष्ट विद्यालयों का उद्घाटन हो चुका है, ऐसे ही 5000 विद्यालय और बनेंगे। Jharkhand पहला राज्य है जो विदेश में भी पढ़ने के लिए 100 फीसदी स्कॉलरशिप दे रहा है। हजारों नियुक्तियां हो चुकी है, 80 से तीस हजार नियुक्तियां निकल चुकी है। सोमवार को मुख्यमंत्री बोकारो के चंद्रपुरा में 18 करोड़ की 36 योजनाओं के उद्घाटन, 275 करोड़ की 25 योजनाओं को शिलान्यास व 116 करोड़ की परिसंपत्तियों के वितरण कार्यक्रम में बोल रहे थे। सीएम ने कहा है कि हम जब परीक्षा में नकल के खिलाफ कानून लेकर आए तो भाजपा आजसू वाले विरोध करने लगे, महामहिम के पास चले गए। ये नहीं चाहते कि आदिवासी मूलवासी के बच्चे नौकरी में आए। उन्होंने वही हाल 1932 और सरना धर्म कोड का भी किया है, परंतु इनकी करतूतों पर नजर है। जरूरत पड़ी तो ऐसे विरोध करने वालों को Jharkhand से बेदखल करना होगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ Ranchi में सड़कों पर उतरे आदिवासी। यूसीसी के विरोध में Jharkhand के आदिवासी संगठनों के लोगों ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया। Ranchi, रामगढ़ समेत कई शहरों में इसका असर देखने को मिला। जाम के कारण लोगों को आने जाने में परेशानियों का सामना करना पड़ा। बता दें, यूनिफॉर्म सिविल कोड के विरोध में सोमवार को Ranchi सहित Jharkhand के कई इलाकों में आदिवासी संगठन के लोग सड़क पर उतर आए। Ranchi के एक प्रमुख चौराहे करमटोली चौक को पूरी तरह से जाम कर दिया गया। इसके कारण शहर के बड़े इलाके में लगभग दो घंटे तक आवागमन अस्त व्यस्त रहा। वहीं रामगढ़ में भी सैकड़ों लोगों ने Ranchi पटना रोड को घंटों जाम कर रखा। इस मुद्दे को लेकर राष्ट्रीय आदिवासी एकता परिषद ने भारत बंद का आह्वान भी किया था। Ranchi में सैकड़ों आदिवासी स्त्री पुरुष बारिश के बावजूद सड़क पर उतरे। पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन प्रदर्शनकारियों के आगे उनकी एक न चली। इस वजह से कई सड़कों पर जाम लग गया। स्वास्थ्य मंत्री ने मिशन इंद्रधनुष कार्यक्रम की शुरुआत की। सरायकेला खरसावां जिले में सोमवार को मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया। उन्होंने कहा है कि मिशन इंद्रधनुष अभियान के तहत शून्य से लेकर पाँच वर्ष के बच्चों का टीकाकरण इस अभियान के तहत किया जाएगा। बारिश के बीच मिशन इंद्रधनुष कार्यक्रम सरायकेला सदर अस्पताल परिसर में किया गया। अभियान का उद्घाटन करते मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि बच्चों को ग्यारह तरह के जानलेवा बीमारियों से बचाने के लिए टीकाकरण अनिवार्य है। उन्होंने राज्य के सभी माता-पिता से आह्वान किया है कि वे शून्य अर्थात जन्म से लेकर पाँच वर्ष तक के बच्चों को अनिवार्य टीकाकरण जरूर कराएं ताकि बच्चों को जानलेवा बीमारियों से बचाया जा सके। कार्यक्रम में स्वास्थ्य मंत्री का स्वागत जिले के डीसी रविशंकर शुक्ला ने पुष्प गुच्छा देकर किया है।
विश्व आदिवासी दिवस कार्यक्रम पर बारिश का साया। Jharkhand में 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस मनाया जाएगा। इसकी तैयारी में विभिन्न आदिवासी संगठन और प्रशासनिक अमला जुटा हुआ है। कार्यक्रम को ऐतिहासिक बनाने की तैयारी की जा रही है। इस सब के बीच मौसम केंद्र Ranchi 9 और 10 अगस्त को भारी बारिश की संभावना जताई है। बता दें, राज्य में धूमधाम से विश्व आदिवासी दिवस मनाने की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। अलग अलग जनजातीय संगठनों के साथ साथ सरकारी स्तर पर इस दिन को ऐतिहासिक बनाने की तैयारियां अंतिम चरण में है। विश्व आदिवासी दिवस 9 अगस्त को मनाया जाता है। राज्य में इस वर्ष दो दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। मुख्य कार्यक्रम ओल्ड जेल परिसर के बिरसा मुंडा स्मृति पार्क में किया जाएगा। वहीं मौसम केंद्र Ranchi 9 और 10 अगस्त को राजधानी सहित राज्य के कई इलाकों में हल्की से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। Jharkhand के 15 नगर निकायों के 1.6 लाख घरों में पेयजल कनेक्शन मिलेगा। Jharkhand सरकार नल जल योजना के तहत 15 निकायों के लाखों घरों में पानी का कनेक्शन कराएगी ताकि पेयजल की समस्या का समाधान हो सके। इस योजना पर करोड़ों रुपए सरकार खर्च करेगी। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश और नगर विकास सचिव विनय कुमार चौबे की पहल पर राज्य के 15 नगर निकायों में रहने वाले लोगों को पेयजल उपलब्ध कराने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके तहत कुल एक लाख तिरसठ हजार तीन सौ तिरानवे घरों में निःशुल्क वाटर कनेक्शन दिया जाएगा। इस योजना से लगभग आठ पॉइंट एक सात लाख लोग लाभान्वित भी होंगे। सरकार इस योजना पर कुल चौदह सौ सैंतालीस करोड़ रुपए खर्च करेगी। यह राशि एशियन डेवलपमेंट बैंक, विश्व बैंक और अमृत योजना से खर्च की जाएगी। इसके लिए जुड़को के सभागार में सोमवार को परियोजना निदेशक तकनीकी गोपाल जी की अध्यक्षता में देश की नामी कंपनियों की बिडर्स की बैठक आयोजित की गई। बोकारो में जगरनाथ महतो मेडिकल कॉलेज खुलेंगे। बोकारो पहुँचे मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार 7 अगस्त 2023 को जिले वासियों को करोड़ों की सौगात दी है। चंद्रपुरा प्रखंड स्थित तारानरी में आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए सीएम ने दिवंगत जगरनाथ महतो के नाम से मेडिकल कॉलेज खोलने की बात कही। वहीं नेतरहाट आवासीय विद्यालय की तर्ज पर डुमरी विधानसभा क्षेत्र में स्कूल खोलने की घोषणा भी की है। साथ ही कहा है कि Jharkhand को सशक्त और विकसित राज्य बनाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। Jharkhand बदल रहा है। बदलाव का यह सिलसिला तब तक जारी रहेगा जब तक Jharkhand विकसित राज्यों की श्रेणी में खड़ा नहीं हो जाता। Cm Hemant का दावा, शिक्षा के क्षेत्र में Jharkhand का होगा वर्चस्व। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य का कोई भी छात्र अब पैसे के अभाव में पढ़ाई से वंचित नहीं रहेगा। Jharkhand के छात्रों का भी सपना होता था कि वे भी विदेश में पढ़ पाएँ। इसके लिए हमने एक योजना बनाई है जिसके माध्यम से आज राज्य के करीब दो दर्जन छात्र विदेशों में उच्च शिक्षा ग्रहण करने के लिए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने दावा किया है कि वह दिन दूर नहीं जब पढ़ाई के क्षेत्र में Jharkhand वासियों का वर्चस्व होगा।
बोकारो के चंद्रपुरा प्रखंड के तारानारी में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि पढ़ाई को ध्यान में रखते हुए ही प्रदेश भर में नए शिक्षण संस्थान खोले जा रहे हैं। जल्द ही बोकारो में जगन्नाथ महतो के नाम से मेडिकल कॉलेज खुलने वाला है। वहीं प्रारंभिक शिक्षा के लिए प्रदेश भर में पाँच हजार मॉडल स्कूल बनाए जा रहे हैं। इस योजना के तहत पहले चरण में कुल अस्सी उत्कृष्ट विद्यालय तैयार भी हो चुके हैं। गृह सचिव की चेतावनी, अपराधियों को करे जिला बदर। Jharkhand गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार और पुलिस महानिदेशक अजय कुमार सिंह ने सोमवार को Ranchi पुलिस प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में Ranchi में जमीन संबंधी विधि व्यवस्था के संकट पर गृह सचिव सख्त दिखे। बैठक में मुख्य सचिव अविनाश कुमार ने जमीन माफियाओं और अपराधियों पर सख्त कार्रवाई करने संबंधी कई अहम निर्देश दिए हैं। अधिकारियों को चेतावनी देते हुए उन्होंने कहा है कि अपराधियों के खिलाफ जिला बदर की कार्रवाई नहीं होने पर संबंधित अधिकारी खुद के जिला बदर होने के लिए तैयार रहें। जमीन फर्जीवाड़े या घोटाले से संबंधित घटना होने पर संबंधित थानेदार के साथ साथ वहां के अंचलाधिकारी भी निलंबित किए जाएंगे। Ranchi हिंसा केस में पुलिस ने एक साल बाद शुरू की कार्रवाई। Ranchi हिंसा केस में पुलिस ने एक साल बाद कार्रवाई शुरू की है। कार्रवाई को लेकर मुस्लिम समाज नाराज है। उनका कहना है कि पुलिस एकतरफा कार्रवाई कर रही है। विरोध में 12 अगस्त को दुकानें बंद रखने का फैसला भी लिया गया। नूपुर शर्मा के बयान के विरोध में Ranchi में बीते वर्ष 10 जून को मुस्लिम समुदाय के प्रदर्शन के दौरान हुई हिंसा को लेकर पुलिस ने अब कार्रवाई शुरू की है। एक आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया गया, जबकि पुलिस जांच में हिंसा के लिए उनचालीस अन्य लोगों को जिम्मेदार बताते हुए उनके खिलाफ कोर्ट से वारंट मांगा गया है। अमीषा पटेल चेक बाउंस मामला। गदर दो फेमस अमीषा पटेल पर धोखाधड़ी के मामले में Ranchi सिविल कोर्ट में सुनवाई हुई, जिसमें अभिनेत्री अमीषा पटेल के वकील ने कोर्ट से फिर समय देने की मांग की। हालांकि शिकायतकर्ता के वकील ने इस पर आपत्ति जताई। दोनों पक्षों को सुनने के बाद कोर्ट ने सुनवाई की तारीख 28 अगस्त की मुकर्रर कर दी है। बता दें, बॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री अमीषा पटेल पर Ranchi के सिविल कोर्ट में धोखाधड़ी का मुकदमा चल रहा है। इसको लेकर Ranchi सिविल कोर्ट में उनके मामले में लगातार सुनवाई हो रही है। Ranchi लैंड स्कैम मामले में कारोबारी विष्णु की रिमांड अवधि बढ़ी। लैंड स्कैम मामले के आरोपी और Ranchi के व्यवसायी विष्णु अग्रवाल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। पाँच दिनों की रिमांड अवधि समाप्त होने के बाद ईडी ने विष्णु अग्रवाल को सोमवार को कोर्ट में पेश किया और सात दिनों की रिमांड मांगी, लेकिन ईडी कोर्ट ने सात दिनों की जगह अगले चार दिनों की रिमांड अवधि बढ़ाई है। अब ईडी Ranchi में लैंड स्कैम मामले में कारोबारी विष्णु अग्रवाल से अगले चार दिनों तक पूछताछ करेगी। हालांकि ईडी कोर्ट में पेश करने के बाद विष्णु अग्रवाल के वकील ने ईडी की विशेष अदालत के न्यायाधीश से आग्रह किया है कि उनके क्लाइंट विष्णु अग्रवाल से जो पूछताछ होनी थी वह पूरी हो चुकी है।
राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता बहाल होने पर Jharkhand कांग्रेस ने बांटी मिठाइयाँ। राहुल गांधी की सांसद सदस्यता फिर से बहाल होने की खुशी में Jharkhand कांग्रेस के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने जमकर आतिशबाजी की। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में आतिशबाजी के साथ एक दूसरे को मिठाइयाँ खिलाकर शुभकामनाएँ दी गई। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर इस मौके पर खुद आतिशबाजी करते दिखे। राजेश ठाकुर ने आज के दिन को गौरवशाली दिन बताते हुए कहा है कि जिस तरह से देश की संपत्तियों को नुकसान पहुँचाने वालों के खिलाफ राहुल गांधी मुखर हुए थे, उसे आहत हो साजिश रचकर उनकी सदस्यता समाप्त कराई गई थी। भारतीय संविधान और कानून में विश्वास करने वाली कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी को सर्वोच्च न्यायालय से न्याय मिला है। विश्व आदिवासी दिवस पर बटे ट्राइबल संगठन। विश्व आदिवासी दिवस पर रंगारंग कार्यक्रम के आयोजन पर ट्राइबल संगठनों के अलग अलग राय है। कुछ गुट आयोजन को ठीक मान रहे हैं, जबकि कुछ गुट इसे गलत बता रहे हैं। बता दें, विश्व आदिवासी दिवस के दिन राज्य सरकार के स्तर पर रंगारंग आयोजन को लेकर आदिवासी संगठन बढ़ते नजर आ रहे हैं। कई पक्ष ऐसे हैं जो खुलकर इस आयोजन का विरोध भी कर रहे हैं, तो कई पक्ष समर्थन में भी सामने आ गए हैं। दोनों पक्षों की अपनी अपनी दलीलें हैं। मतभेद की यह रेखा पहली बार दिख रही है। अब सवाल है कि इस मतभेद की आखिर क्या वजह है। बता दें, आदिवासी जन परिषद के अध्यक्ष प्रेम साई मुंडा का कहना है कि मणिपुर में आदिवासी समाज पर अत्याचार हो रहा है। हाल के लिए दिनों में राज्य में कई आदिवासियों की हत्याएँ भी हुई है। आदिवासी समाज का शोषण हो रहा है। ऐसे में भला विश्व आदिवासी दिवस को खुशी के रूप में कैसे सेलिब्रेट किया जा सकता है। पलामू के युवक ने छत्तीसगढ़ की विधवा का मतांतरण कर किया निकाह। छत्तीसगढ़ के जितेंद्र मिश्रा की बेटी आकांक्षा का पलामू के तरहसी थाना क्षेत्र के गुरहा गाँव के रहने वाले मोहम्मद साजिद ने धर्म परिवर्तन कराकर निकाह करने का मामला तूल पकड़ लिया है। इस मामले में गुरहा के मुखिया, उसके पति और पंचायत सेवक के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर पांकी विधायक कुशवाहा डॉक्टर शशिभूषण मेहता सहित विभिन्न हिंदूवादी संगठनों ने शहर थानों में जमकर नारेबाजी की। साथ ही विरोध मार्च निकालकर शहर के मुख्य मार्ग होते हुए पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुँचे। कांग्रेस नेता ने जमीन लुटेरों को चेताया। Jharkhand सरकार की समन्वय समिति के सदस्य और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने चेतावनी भरे लहजे में कहा है कि प्रदेश तमाम इलाकों में अपना जड़ जमा चुके जमीन लुटेरों आदिवासियों को उग्र रवैया अपनाने के लिए मजबूर न करे। उन्होंने कहा है कि विश्व आदिवासी दिवस उत्सव उत्साह की बजाय संघर्ष के अपने इतिहास को याद कर आगे बढ़ने का दिन है। उन्होंने कहा है कि 22 साल में यह साबित हो गया है कि आदिवासियों के हित और उनकी रक्षा सुरक्षा की बात करने वाले अनेक लोग वास्तव में बहुरूपिया हैं। आदिवासियों की जमीन लूटने और लड़कियों और महिलाओं को पलायन के लिए मजबूर करने का काम किया जा रहा है।
राज्य में हो रहे Jharkhand आदिवासी दिवस पर Cm Hemant का दावा, बनेगी अलग पहचान। सोमवार को केंद्रीय सरना समिति के प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री को 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand आदिवासी महोत्सव से राज्य की एक अलग पहचान बनेगी। इसमें शामिल होने के लिए देश विदेश से अतिथि भी आएंगे। प्रतिनिधिमंडल ने राज्य सरकार द्वारा बृहद पैमाने पर पूरी भव्यता के साथ Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 का आयोजन करने के लिए मुख्यमंत्री का आभार भी जताया है। महीने की अंत तक प्रदेश कार्य समिति की घोषणा करेंगे बाबूलाल मरांडी। Jharkhand भाजपा के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी जल्द ही अपनी टीम की घोषणा कर सकते हैं। प्रदेश कार्य समिति के गठन की प्रक्रिया भीतर खाने शुरू हो चुकी है। इसे लेकर बाबूलाल राज्य के प्रमुख नेताओं के साथ समन्वय स्थापित करने में जुटे हुए हैं। संभावना जताई जा रही है कि इस महीने के अंत तक बाबूलाल अपनी नई प्रदेश कार्यकारिणी की घोषणा कर सकते हैं। हाल ही में बाबूलाल मरांडी ने केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास से मुलाकात भी की थी। इस मुलाकात से उन्होंने यह संदेश देने की कोशिश की थी कि वे सभी को साथ लेते चलने में यकीन करते हैं। सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए ऑनलाइन शुरू। सहायक आचार्य के छब्बीस हजार एक पदों पर नियुक्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन मंगलवार से शुरू हो गया है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा उन्नीस जुलाई को जारी सूचना के तहत ऑनलाइन आवेदन सात सितंबर तक भरे जाएंगे। शिक्षा विभाग के अनुरोध पर आयोग ने आवेदन की शर्तों में कुछ बदलाव किए हैं। बदलाव के बाद अब परीक्षा में बैठने के लिए अधिकतम आयु सीमा की गणना अब एक अगस्त 2016 से होगी। साथ ही परीक्षा के नाम में भी संशोधित किया गया है। अब इसका नाम Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 किया गया। साथ ही अब संस्कृत, उर्दू, उड़िया तथा बांग्ला भाषा में भी अभ्यर्थी परीक्षा दे सकेंगे। त्रिकूट रोपवे पर विस्तृत सुनवाई 28 को। देवघर त्रिकूट पहाड़ी रोपवे दुर्घटना मामले में हाई कोर्ट में 28 अगस्त से विस्तृत सुनवाई होगी। सोमवार को चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने विस्तृत सुनवाई की तिथि निर्धारित की है। पिछली सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से रिपोर्ट दाखिल की गई थी। रिपोर्ट में बताया गया है कि रोपवे का संचालन करने वाली company Damodar ropeway infrastructure limited को शो कॉज जारी किया गया। कंपनी को यह बताने को कहा गया है कि लापरवाही के कारण क्यों नहीं सरकार उसे काली सूची में डाल दे, लेकिन कंपनी की ओर से अभी तक इसका जवाब नहीं दिया गया है। धन्यवाद।